अनिल जी बताएं, यहाँ पर लिस्टिंग में क्या कुछ हो सकता है? कल तो आज़ाद इंजीनियरिंग ने अच्छी लिस्टिंग दिखा दी, बट इसका ट्रेंड कैसा रहेगा?
इतनी अच्छी नहीं होगी।
नहीं होगी ना?
<clears throat> वैसे इशू को रेस्पॉन्स अच्छा मिला था, पचपन गुना इशू भरा था। <coughs> Innova Captab pharma से, सेक्टर की ये कंपनी है जो कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग का कारोबार ज़्यादा करती है। क्यूआईबी कैटेगरी में 117 गुना भरा था। आज इन क्यूआईबी के वालों का सबका इम्तिहान है कि 117 गुना जो लाइन लगा लगा के इशू में आप पैसा लगा रहे थे, चार सौ अड़तालीस रुपये की जो इशू प्राइस है, क्या अगर वहाँ पर भाव आता है इस स्टॉक का तो आप खरीदेंगे?
जी।
ये देखना इंटरेस्टिंग होगा। मेरा ये समझना है दीप कि इश्यू प्राइस के आसपास थोड़ी सी प्रीमियम पर लिस्टिंग हो सकती है, बहुत भारी भरकम प्रीमियम पर लिस्टिंग नहीं होगी आजकल के मूड माहौल को देखते हुए। तो चार सौ अड़तालीस रुपये की इश्यू प्राइस है, उसके आसपास या हल्की फुल्की प्रीमियम पर आप लिस्टिंग होते हुए देख सकते हैं। हमने छोटे मोटे लिस्टिंग गेन और लॉन्ग टर्म के लिए अप्लाई करने के लिए कहा था, तो वो राय हमारी थी। इन्वेस्टर्स जिनको लॉन्ग टर्म के लिए रखना है ठीक है, शॉर्ट टर्म जिनको रखना है उनके लिए चार सौ चालीस रुपये का है या चार सौ अड़तालीस रुपये का, या तो इश्यू प्राइस का या इश्यू प्राइस से थोड़ा सा नीचे चार सौ चालीस का आप स्टॉप लॉस रख के अपने कैपिटल को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। कंपनी में वैसे कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है, प्रमोटर्स अच्छे हैं, बिजनेस बढ़िया है, सब कुछ ठीक है, वैल्यूएशंस भी ठीक ठाक है, लेकिन वही बात है कि आजकल लिस्टिंग के बाद लोगों का मूड माहौल बहुत तेजी का है नहीं, तो फॉलो बाइंग कितनी आती है इंस्टीट्यूशंस की तरफ से, वो इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट होगा।
ओके।